Hello everyone, last जब हमने Digital Electronics 2017 वाले questions किये थे उस वीडियो में मैंने आपको बोला था दो questions है जो उस वीडियो में cover नहीं किये हैं वो question अब हम करेंगे First question is The min term expansion of function F with three terms P, Q and R equals to PQ plus QR complement plus PR complement is Now देखो ये आपको function given है, इसमें min term expansion बताना है वो generally हम find out करते है k map के through But in this video मैं आपको एक shortcut method भी बताऊंगी जिससे बिना k map बनाया है बहुत easily find out कर सकते हैं But उससे पहले हम k map के through करेंगे कि कैसे जरते हैं So इसमें हम दोनो methods को cover करेंगे देखो k map बनाने के लिए इसमें हमें three terms given है So it will be like So सबसे पहले हमारे पास है P, Q, R Right Now यहां हमारे पास आजाएंगे 00, 01 उसके बाद 10 नहीं होता है 11, 10 यहां आजाएगा 01 क्योंकि हाँ पे P single ले इसलिए 01, Q, R है तो हमने four combinations लिए है Now जिसमें हम main term लेते हैं वो कैसे लेते हैं सबसे पहले होती है आपकी M0 Then M1 Then M2 वो last में आती है और फिर आती है M3 यही sequence होता है Then your M4 5 6 And 7 Okay So यह हमारा K map बन गया है Now देखो सबसे पहले हमें दिया हुए PQ PQ का मतलब है PB1 है QB1 है So हम देखते है P1 कब है इस वाली row में यह आपका P1 Q1 कब कब है Q1 है आपका यहां भी 1 है और यहां भी 1 है Getting my point क्योंकि देखो Q पहला है word है आपका पहली term है So पहली digit कहां पर 1 है इस वाले में भी 1 है और यहां भी 1 है So basically यह वाली row और यह दोनो columns यह दोनो meet कहां हो रहे हैं overlap कहां कर रहे हैं इस वाली position पर So यह M6 and 7 दोनों mark कर देंगे हम यह दोनों mark किये हमने PQ के लिए Next है हमारा Q R complement That means Q आपका 1 होना चाहिए R आपका 0 होना चाहिए R complement means 0 So Q 1 हमारा है इन दोनों columns के लिए R complement That means R हमारा 0 So Q 1 R 0 This one So basically we are talking about this column So इस column को mark कर दिया यह हमने mark किया है Q R complement के लिए यह वाली जो मार्किंग की थी यह हमने की थी P Q के लिए Next है आपका P R complement That means P 1 R 0 P 1 है इस वाले row मे R 0 Now R 0 का मतलब है पीछे वाले digit 0 वो इसमें भी 0 है और इसमें भी 0 है So basically this row And यह वाला column Plus यह वाला column आपको इसको pencil से grey करके दिखाती हो So basically we are talking about this row And यह दोनो columns So यह दोनो meet कहां कहां कर रहे है M4 पर And M6 पर Right यह दोनों होंगे हैं हमारे common जो mintum बनेगी अब बस हमें यह बताना है कि जो जो हमने marking की है उसमें कौन-कौन सी mintums आई है देखो M2 आया है So we will write M2 M4 M7 M6 और इन सब के बीच में Plus sign डाल देंगे And that is your answer अगर आप वीडियो को pause करके सारे options को check करोगे Then you will see that यह match कर रहा है हमारा option C से So right answer for this question is option C Now let us say आपको यह K-Map नहीं बनाना Now इसमें अब हमारी trick work करेगी कैसे करेंगे सबसे पहले हमें जो 3 terms given है जिस order में given है उस order में लिख लेंगे P Q R Now देखो सबसे बेला हमारी term है PQ PQ का मतलब है दोनों 1-1 होने चाहिए PQ को 1 कर दो Now R given नहीं है So R हमारा 0 भी हो सकता है 1 भी हो सकता है So हम दोनों possible cases ले ले लेते हैं R को 0 भी ले लेते हैं 1 भी ले लेते हैं So PQ 1-1 के लिए R के 2 cases हो गए Done P इसमें given नहीं है So P हमारा 0 भी हो सकता है 1 भी हो सकता है ठीक है So इन दोनों values के लिए Where Q is 1, R is 0 P की दो values है 0, 1 दोनों ले ली हमने Next हमारी है P R complement That means P 1, R 0 ये दोनों ये दोनों हमने fix कर दिया Now Q की कोई भी value हो सकते हैं हम 0 भी ले ले लेते हैं 1 भी ले लेते हैं अब इसमें हमने सारी जो भी हमें function में given है term सब को ले लिया सब की combination बना लिए Now बस आप इसको एक binary number की तरह treat करो और उनकी एक value लिख दो 1, 1, 0 आपका होता है 6 1, 1 होता है आपका 7 0, 1, 0 is 2, 6, 4, 6 ठीक है video term से हो सब लिख लेते हैं 2, 2 को हम लिख देंगे M2, 4, M4, 6 & 7 M6, M7 सब की बीच में प्लस का sign डाल दो Same answer है So आप K map के through भी कर सकते हो ऐसे भी कर सकते हो इसमें आपको K map बनाने के जरुवत ने सिर्फ सारे possible combinations को explore करने बस इतना याद रखने है Q, R complement means Q means 1, R complement means 0 So this was our first question Second question So this was our first question Now ये question same हमारा gate 2010 में भी आया था Next question देखते हैं Okay जो ये next question है ये आपका digital electronics से नहीं है ये question दूसरी वीडियो में डालना भूल गई थी तो इसमें हम cover कर रहे है Number of binary strings of length 5 that contains no two or more consecutive zeros So हमें एक binary string चाहिए of length 5 One, two, three, four, five और इसमें condition क्या है जो भी हम binary strings बनाएंगे length 5 की उसमें कहीं भी consecutive zeros नहीं आने चाहिए मलब एक साथ zero नहीं आनी चाहिए So five हमें digits डालने, zero, one हो सकते है क्योंकि binary string है Now देखो first से start करते है अब यहाँ पर zero या one कोई भी हो सकते है आपका Zero भी आ सकते है, one भी आ सकते है Now see, अगर आपने starting वाली position पर zero ले लिया है तो second वाली पर आप zero नहीं ले सकते है क्योंकि हमें consecutive zero तो चाहिए नहीं तो second वाली पर सिर्फ और सिर्फ आपका one आ सकते है ठीक है यह मैं आपको method बता रही हूँ कि अगर आपको कोई भी formula नहीं बता किसमें permutation लगेगा, combination लगेगा या क्या लगेगा So second वाली पर सिर्फ one आ सकते है बट अगर हमने first वाले पर one लिया होता तो second वाले पर zero भी आ सकते है वन भी आ सकते है It can be either zero or one consecutive zero नहीं होने चाहिए consecutive one हो सकते है अब अगर second position पर one है तो third position पर आपका zero भी आ सकते है one भी आ सकते है क्योंकि अब consecutive नहीं है बीच में one आ गया So it can be either zero or one अब अगर यहाँ पर zero है second position पर तो next zero नहीं हो सकता है क्योंकि फिर consecutive हो जाएगा So it can be only one अगर one है तो आपका zero और one मैंसे कोई भी हो सकता है बस आपको यह condition याद रखनी है कि consecutive zero नहीं होने चाहिए So basically जब आप इसको expand करोगे हर position के लिए अगर zero है तो next हमेशा one ही होगा अगर one है तो आपका zero और one मैंसे कोई भी हो सकता है अब जैसे यहाँ zero है तो next position पर सिर्फ आपका one आ सकता है In case of one It can be either zero और one One है तो zero है one मैंसे कोई भी हो सकता है Zero means only one आप करके देखो अपना pen paper लेके आपको देखने में मुश्किल लग सकता है बहुत असान question है Now अगर fourth position पर one है तो next आपका zero और one मैंसे कोई भी हो सकता है और अगर zero है तो सिर्फ one हो सकता है बस आपको यही याद रखना है Done सिर्फ हमें five length की चाहिए थी five length होगी है one, two, three, four, five और यह आपके सारे possible strings बनेंगे बहुत जल्दी बन जाएंगे आप सिर्फ आपको क्या करना है last में जितने भी numbers आएं उनको count करना है वो आपकी number of binary strings बन जाएंगी count करते हैं one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen so thirteen is your right answer got it अगर आपको कोई भी formula नहीं पता कुछ करने की जरूवत नहीं है सिर्फ अपनी common sense यूज करने है और बना बना के देखना है जो भी condition given है question में उसको ध्यान रखना है कि condition सिर्फ हमारी यही है कि consecutive zero नहीं होनी चाहिए that means एक सा zero नहीं होनी चाहिए बाकि आपको श्वी लो okay so I hope you learned something from this video इस video में जो main जो मैं आपको बताना चाहरी थी that was the trick to find the main term expansion okay and this one is quite easy I hope you learned something from this video if you have any doubt you can ask us anytime